नमस्ते किसान भाइयों, IndianAgriPoint हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो किसान भाइयों, बहुत सारे हमारे किसान साथी हमें कमेंट करके ये बता रहे थे कि सर Merivon इस Fungicide के बारे में एक डिटेल सा वीडियो बना दो, क्योंकि ये यूट्यूब पे डिटेल में अवेलेबल नहीं है। तो ऐसा कभी हुआ है कि आपने कमेंट किया और उस पर मैंने वीडियो नहीं बनाया हो? तो ऐसा कभी नहीं होता। जो भी कमेंट आप करते हो मैं ज़रूर से उस पर एक वीडियो बना देता हूँ। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को आप ज़रूर से लाइक कर दोगे, ज़रूर से प्यार दोगे और अन्य किसान साथियों तक भी शेयर करोगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन जो किसान भाई हमारे चैनल पे पहली बार आए उनसे मेरी यही निवेदन है कि प्लीज़ भाई आगे ये वीडियो देखने पे आपको अच्छा लगे तो ही इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और आप देख रहे हैं IndianAgriPoint. तो सबसे पहले जान लेते हैं Merivon के कंटेंट के बारे में। तो किसान भाइयों, Merivon ये Fungicide BASF इस कंपनी का आता है, जिसमें आपको फ्लक्सापायरोक्साइड 250 ग्राम पर लीटर प्लस Pyraclostrobin 250 ग्राम पर लीटर एससी फॉर्मुलेशन में आपको उसमें देखने को मिलता है। एससी का मतलब सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट। किसान भाइयों, Merivon ये Fungicide इन्हीं दोनों टेक्निकल का बेजोड़ एवं प्रभावशाली कॉम्बिनेशन मार्केट में अवेलेबल है। तो चलिए जानते हैं Merivon की मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो किसान भाइयों, Merivon में दो टेक्निकल होने की वजह से उनकी अलग अलग मोड ऑफ एक्शन है, वो अलग अलग काम करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं फ्लक्सापायरोक्साइड के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो किसान भाइयों, फ्लक्सापायरोक्साइड यह Fungicide कार्बोक्सामाइड इस ग्रुप का है। तो ये सिस्टमिक एक्शन से अपना काम करता है। जो फंगस की माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेशन चेन होती है उसमें सकिसियन डिहाइड्रोजनेस इस प्रोसेस को रोक देता है कॉम्प्लेक्स सेकंड में। इससे क्या होता है कि देखो किसान भाई, जो फंगस की स्पोर जर्मिनेशन नहीं हो पाती, उसके उसी के साथ साथ जो जर्म ट्यूब होती है वो भी नहीं फॉर्म हो पाती। इसी की वजह से उसकी लाइफ साइकिल में काफ़ी सारी डिस्टर्बेंस पैदा हो जाती है। इसी वजह से फंगस वहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाती। इसी तरीके से ये फंगस को कंट्रोल करता है। तो अब चलिए जानते हैं Merivon के दूसरे टेक्निकल के बारे में। किसान भाइयों, Pyraclostrobin यह टेक्निकल स्ट्रोबिलुरिन इस ग्रुप का Fungicide है जो अपनी सिस्टमिक एक्शन से ही काम करता है। यह फंगस की माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेशन को रोक देता है। कैसे? तो देखिए, यह माइटोकॉन्ड्रियल कॉम्प्लेक्स के सेंटर में यूबी हाइड्रोक्विनोन ऑक्सीडेशन को बाइंड करके रखता है। उससे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर ब्लॉक हो जाता है, फंगस रेस्पिरेशन नहीं कर पाती और धीरे धीरे वो वहाँ पे रेस्पिरेशन की वजह से ख़त्म होने लगती है। इसी तरीके से ये अपना काम करता है। किसान भाइयों, Pyraclostrobin की खास बात यह है कि ये स्प्रे के बाद एक मिनट के अंदर अंदर ही आपकी लिप में एंटर हो जाती है और अपना काम चालू कर देती है। और यह पत्तियों के ऊपर डिफ्यूज होके लिप के ऊपर एक एपिक्यूटिकुलर वैक्स लेयर जो फॉर्म कर देती है, जिससे क्या होता है कि जब बारिश आती है तो ये आसानी से वॉश नहीं हो पाती। तो इसी वजह से इसे आप बारिश के दिनों में भी आसानी से यूज़ कर पाओगे। किसान भाइयों, Merivon एक अनोखी जेमियम तकनीक से बना हुआ है। तो आज की खास बात में हम उसी के ऊपर ही बात करने वाले हैं। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना।
अभी अभी हमने जो दोनों Technical की मोड ऑफ एक्शन डिस्कस की तो आपको समझ आया होगा कि ये Merivon Fungicide truly systemic action से काम करता है। इसी वजह से काफ़ी लंबे समय तक ये आपकी फसल को रोगों से बचा सकता है। तो चलिए अब जानते हैं Merivon आप कौन कौन से फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं और ये उनमें कौन कौन से डिसीज़ को कंट्रोल करता है। तो देखिए किसान भाइयों, Merivon का लेबल क्लेम इन कुछ फसलों के लिए है जिसमें आपका अंगूर है। अंगूर की फसल में Merivon पाउडरी मिल्ड्यू पे अच्छा कंट्रोल देता है। एप्पल की फसल में प्रीमैच्योर लीफ फॉल यानी परिपक्वता से पहले ही पत्तियां गिरने लगती है, उससे यह रोक देता है। उसके साथ साथ Merivon एप्पल की फसल में अल्टरनेरिया लीफ स्पॉट को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल देता है। कुकुम्बर जैसी बेल वाली फसलों में यह पाउडरी मिल्ड्यू के साथ साथ एंथ्रेक्नोज को भी बहुत अच्छे से कंट्रोल देता है। किसान भाइयों, Merivon इस Fungicide के टोमेटो और मिर्च जैसी फसलों में काफ़ी सुंदर रिजल्ट मैंने मेरे आंखों से देखे है मेरे प्लॉट में। उसमें आपका powdery mildew, anthracnose, early blight और सेप्टोरिया लिप स्पॉट जिसे हम मराठी में गेरवा भी कहते हैं, वो बारिश के दिनों में काफ़ी आपकी फसल को डैमेज कर सकता है। उसको उसे ये लेबल क्लेम के साथ कोई ऐसा प्रोडक्ट लेबल क्लेम के साथ नहीं बताता कि सेप्टोरिया लीफ स्पॉट कंट्रोल होता है, लेकिन Merivon ये प्रोडक्ट उससे आप लेबल क्लेम देख सकते हो। ये काफ़ी अच्छी तरीके से सेप्टोरिया लीफ स्पॉट को आपकी टोमेटो की फसल में कंट्रोल करने का काम करता है। किसान भाइयों, मैं पिछले दो सालों से अपने टमाटर की प्लॉट में इसका इस्तेमाल करते आ रहा हूँ। सच में यार, यहाँ पे मैं किसी प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सच में इस प्रोडक्ट के रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छे देखने को मिले। किसान भाइयों, बारिश के दिनों में यदि आपकी टोमेटो की फसल में सेप्टोरिया लीफ स्पॉट यानी गेरवा देखने को मिले तो ज़रूर आप इसका इस्तेमाल करके देखिएगा, आपको रिजल्ट बहुत ही सुंदर मिलने वाले हैं। तो किसान भाइयों, Merivon मैंगो के साथ साथ सभी प्रकार की बागवानी, सभी बेल वर्गीय फसलें, सभी सब्जी वर्गीय फसलों में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। यदि इसका लेबल क्लेम नहीं है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट, उसके साथ एंथ्रेक्नोज, उसी के साथ साथ पाउडरी मिल्ड्यू के ऊपर। अब चलिए जानते हैं फसल की कौन सी स्टेज में आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए और मिनिमम कितने स्प्रे आपको लेने चाहिए। तो किसान भाइयों, Merivon इस Fungicide को आप फसल की कौन सी भी अवस्था में इसका इस्तेमाल कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। किसान भाइयों, Merivon का स्प्रे आपको फ्लावरिंग स्टेज में लेना है। यदि आप फ्लावरिंग स्टेज में इसका स्प्रे लेते हो तो ये फ्लावर ड्रॉप्स होने से भी रोकता है और अच्छी सेटिंग भी आपको वहाँ पे देखने को मिलती है और, और जो शूट शूट निकलता है वो वो भी आपको डिसीज़ फ्री देखने को मिलता है। आप इसका इस्तेमाल वेजिटेटिव ग्रोथ के साथ साथ वहाँ पे फ्रूट डेवलपमेंट की स्टेज में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। इसको आप मिनिमम इसको आपको दो स्प्रे लेने चाहिए आपकी फसल में। आप अगर आपकी फसल में डिसीज़ अटैक ज़्यादा हो तो उसके अनुसार आप स्प्रे बढ़ा भी सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। खास करके आपको टमाटर की फसल के लिए बता दूं तो देखिए किसान भाइयों, Merivon आपको टमाटर की फसल में मिनिमम आपको इसके दो स्प्रे लेने चाहिए। पहला स्प्रे आपको फ्लावरिंग स्टेज में करना है, यानी ट्रांसप्लांटिंग के 25 से 30 दिन बाद आपको इसका पहला स्प्रे लेना है और दूसरा स्प्रे ट्रांसप्लांटिंग के 55 से 60 दिनों के अंदर अंदर आपको इसका जब फ्रूट डेवलपमेंट की स्टेज होती है उसके दौरान आप Merivon का दूसरा स्प्रे ले सकते हो। काफ़ी सुंदर रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। किसान भाइयों, यदि अगर आप अंगूर, एप्पल जैसी फसलों का एक्सपोर्टिंग करते हो तो आपको इसका पीएचआई जानना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो किसान भाइयों देखिए, Merivon का पीएचआई सभी फसलों के लिए 25 से 30 दिनों का है, तो यानी हार्वेस्टिंग के पहले आपको 20 से 25 दिनों में इसका स्प्रे नहीं लेना चाहिए। तो चलिए अब जानते हैं इसके कॉम्बिनेशन के बारे में। तो किसान भाइयों, Merivon यह Fungicide आमतौर पे पेस्टिसाइड जो यूज़ करते हैं हम, पेस्टिसाइड हो, टॉनिक हो, Fungicide हो, इंसेक्टिसाइड हो, किसी के साथ भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। किसान भाइयों ध्यान रखें कि आपको इसका इस्तेमाल एनपीके यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम के साथ नहीं करना है, बाकी के साथ आप बेझिझक इसका इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए अब जानते हैं आपको Merivon का कितना डोज लेना है। तो देखिए किसान भाइयों, लगभग सभी फसलों के लिए आपको Merivon का 80 एम एल प्रति एकड़ की दर से 150 से 180 लीटर पानी में आपको इसका इस्तेमाल करना है। यदि आप प्रति पंप की बात करें तो पंप के लिए आपको 8 से 10 एम एल का इस्तेमाल करना है। इस प्रकार आपको एक एकड़ के लिए डोज लेना है और अच्छी तरीके से आपको इसका स्प्रे कर देना है। तो चलिए अब जानते हैं इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी और रेन फास्टनेस के बारे में। किसान भाइयों, Merivon का आपको प्रिवेंटिव इस्तेमाल करना है। यह ट्रूली सिस्टमिक होने की वजह से आपकी फसल में काफ़ी लंबे समय तक आपको ये कंट्रोल देता है, यानी 20 से 21 दिन तक ये आपकी फसल में प्रोटेक्शन देता है। किसान भाइयों, Merivon का रेन फास्टनेस 1 से 2 घंटे का है, यानी स्प्रेइंग के 1 से 2 घंटे में बारिश भी आ जाए तो इसके आपको 100% रिजल्ट मिलने वाले हैं। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई टेंशन लेने की बात यहाँ पे नहीं है। खास बात बताने से पहले जान लेते हैं इसकी कीमत और पैकिंग के बारे में। तो किसान भाइयों, Merivon की पैकिंग आपको 80 एम एल, 250 एम एल की पैकिंग में आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल है। तो किसान भाइयों, 80 एम एल Merivon की प्राइस लगभग 750 से 800 तक आपको मार्केट में मिल जाएगी, यानी आपको प्रति एकड़ 800 तक का खर्च आ जाएगा। खास बात बताने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ जल्दी से जाकर उस लाल कलर के बटन को दबा दीजिएगा और बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो किसान भाइयों, Merivon ये जेमियम टेक्नोलॉजी से बना हुआ है। किसान भाइयों, जिस Fungicide में जेमियम टेक्नोलॉजी है उनका डोज काफ़ी कम मात्रा में लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि Merivon का डोज 80 एम एल प्रति एकड़ की दर से है। तो किसान भाइयों, जेमियम टेक्नोलॉजी क्या करती है कि क्विक एब्जॉर्ब करती है, जो स्प्रे हम करते हैं उसे क्विकली एब्जॉर्ब करती है और कंप्लीट कवरेज आपकी लिप को देती है।
किसान भाइयों, जेमियम तकनीक से जो वाटर ड्रॉप होते हैं वो इक्वली पूरे सरफेस के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट यानी स्प्रेड हो जाते हैं और अच्छी तरीके से पूरे लीफ को कवरेज देते हैं। इसी तरीके से हमारे जो जो Fungicide है उसका भी डोज हमको कम लगता है और काफ़ी कम डोज में काफ़ी ज़्यादा कवरेज ये दे देता है। तो इसी तरीके से जेमियम टेक्नोलॉजी है। किसान भाइयों, आज का ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। अगर आपको जेमियम तकनीक के बारे में और भी जानकारी लेनी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो ही बना दूंगा। तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और अन्य किसान साथियों तक भी ये वीडियो शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, धन्यवाद।